हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने इस फोटो को स्नैपसीड ऐप के अंदर ओपन कर लिया। अगर आप भी उस टाइप का फोटो एडिट करना चाहते हो, लाइक फेस को स्मूथ भी करना चाहते हो, बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हो, बैकग्राउंड में जो आपने कलर देखा सेम टू सेम वैसा कलर डालना चाहते हो, ओवरऑल उस तरीके का एडिटिंग करना चाहते हो जैसा आपने थंबनेल पे देखा, वीडियो को कंप्लीट देखिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि वीडियो पूरा देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। तो पहले ही बता दे रहा हूँ कि वीडियो को कहीं भी स्किप करके मत देखिएगा, पूरा कंप्लीट देखिए, अच्छे से सीख जाएंगे। अब आपको गाइस यहाँ पेंसिल का आइकॉन दिखेगा, इस पर आपको टैप करना है। Then यहाँ ट्यून इमेज पे क्लिक करना है। ट्यून इमेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ एम्बियंस पे आना है। एम्बियंस की अमाउंट कुछ इस तरीके से बढ़ाकर लगभग प्लस थर्टी एट कर लेना है। Then यहाँ से इसको डन कर लेना है। अब गाइस देखो बिफोर एंड आफ्टर, हमने फोटो के अंदर अभी कुछ भी नहीं किया, सिर्फ एम्बियंस का एक इफेक्ट डाला, जिसके कारण ये देखो फोटो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये एम्बियंस मैंने इसलिए बढ़ाया ताकि फोटो के अंदर जो लाइटिंग का कंडीशन है वो चारों तरफ सेम हो जाए। अब आपको इतना काम कर लेने के बाद आपको पेंसिल का आइकॉन पे क्लिक करना है। Then यहाँ जाना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा विंटेज का, विंटेज पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको विंटेज के बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। आपको ये ट्वेल्व नंबर वाला इफेक्ट सेलेक्ट करना है। Then यहाँ जाना है स्टाइल स्ट्रेंथ में एंड इसकी वैल्यू कम कर लेना है, लगभग इसको प्लस ट्वेल्व के आसपास रख लेना है। Then यहाँ विग्नेट स्ट्रेंथ को भी कम कर लेना है एंड इससे लगभग प्लस सेवनटीन कर लेना है, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा ऊपर जाना है, यहाँ आपको एक सेचुरेशन का ऑप्शन दिखेगा, सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से माइनस हंड्रेड कर लेना है। अब यहाँ से इसको डन कर लेंगे। अब आपको एडिट स्टैक पे क्लिक करना है, व्यू एडिट्स पे, then vintage पे क्लिक करना है। अब ये देख पा रहे हो कि बीच में एक पेंसिल का आइकॉन दिखेगा, इस पर आपको टैप करना है। Then यहाँ इसको इन्वर्ट पे क्लिक करना है, ये इन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। इन्वर्ट कर लेते हैं। Then photo को जूम कर लेना है कुछ इस तरीके से। जूम कर लेने के बाद ऐसे आपको स्क्रीन पे ड्रॉ करना है, ठीक है। देख पा रहे हो जैसे हम स्क्रीन पे चला रहे हैं, सेम आपको भी कुछ इसी तरीके से स्क्रीन पे चलाना है। स्क्रीन पे चलाने से क्या होगा कि ये इफेक्ट जो है डार्क ब्लैक टोन का वो आपके स्क्रीन से इरेज हो जाएगा और ये पूरा का पूरा इफेक्ट आपको सिर्फ बैकग्राउंड पे रखना है और अपने क्लॉथ पे रखना है, अपने स्किन पे कहीं भी नहीं रखना है। तो अपने स्किन से कुछ इस तरीके से इरेज कर लीजिए। इस प्रोसेस में आपका बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप इजीली कर लोगे। तो आप ध्यान से देखिए वीडियो को एंड अच्छे से कर लीजिए। मैं इस वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर दे रहा हूँ यहाँ तक, जब तक मैं इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हमने पूरा स्किन से इसको इरेज कर लिया। आप देख पा रहे हो कि मैंने हैंड से भी इरेज कर लिया, फेस से भी इरेज कर लिया। बाकी यहाँ से आपको डन पे क्लिक करना है, बैक करना है, ठीक है। अब देख पा रहे हो गाइज कि ये फोटो बिफोर में ऐसी थी एंड आफ्टर में अभी हमने सिर्फ डार्क ब्लैक का एक इफेक्ट डाला है जो विंटेज में था, मैंने सिर्फ एक वही इफेक्ट डाला है। अब देख पा रहे हो कि फोटो एकदम डार्क ब्लैक हो गया है। अब आपको पेंसिल का आइकॉन पे क्लिक करना है, सिलेक्टिव पे क्लिक करना है। अब आपकी स्किन का जो डार्क एरिया होगा वहाँ पे लाकर ऐसे रखना है एंड स्किन को सिलेक्ट कर लेना है। ब्राइटनेस को बढ़ा लीजिए कुछ इस तरीके से एंड इसे प्लस एट कर लेना है। Then saturation की वैल्यू माइनस साइड रखेंगे एंड इसको माइनस फोर्टीन कर लेंगे।
अब बहुत लोग आपको ये तरीका नहीं बताएंगे कि सिर्फ इस मतलब ये सिलेक्टिव टूल के अंदर भी आप अपने फेस को स्मूथ कर सकते हैं। यहाँ आपको कॉन्ट्रास्ट सेलेक्ट करना है एंड इसका वैल्यू कम कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि मैंने इसको माइनस सेवनटीन कर लिया, यहाँ से इसको डन कर लेंगे। अब ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। आप देख पा रहे हो गाइस कि फेस में जो है पहले से ज़्यादा स्मूथनेस आ गया है। तो इस तरीके से आप फेस को स्मूथ भी कर सकते हो। अभी और तरीका है फेस स्मूथ करने का, आप देखते रहिए वीडियो को। अब आपको पेंसिल का आइकॉन पे क्लिक करना है, यहाँ जाना है ब्रश पे, देन यहाँ सेचुरेशन को सिलेक्ट करना है एंड इसको प्लस फाइव कर लेना है। देन फोटो को जूम करना है एंड ऐसे गाइज आपको अपने लिप्स पे चला लेना है ताकि आपके लिप्स का जो कलर फेड होगा वो रिकवर हो जाए, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि अभी फो, फोटो में लिप्स का कलर रिकवर हो गया। यहाँ से इसको डन कर लेंगे। अब आपको पेंसिल का आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद वाइट बैलेंस पे क्लिक करना है। वाइट बैलेंस पे जाने के बाद टेम्प की वैल्यू कुछ इस तरीके से माइनस ऐड कर लेना है, माइनस फोर्टी थ्री कर लीजिए। देन यहाँ टिंट पे क्लिक करना है एंड टिंट की वैल्यू बढ़ा लेंगे एंड इसको लगभग प्लस ट्वेल्व या थर्टीन कर लेंगे, ठीक है। मैंने इसको प्लस ट्वेल्व कर लिया, आप इसके आसपास रख सकते हो, फिफ्टीन के आसपास रख सकते हो, ठीक है। यहाँ से गाइस इसको डन पे क्लिक करेंगे, एडिट स्टैक पे क्लिक करेंगे, व्यू एडिट्स पे जाएंगे, देन वाइट बैलेंस पे अब आपको बीच के पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ इन्वर्ट का ऑप्शन है, दोबारा इन्वर्ट करेंगे जैसा हमने पहले स्टेप में किया था। यहाँ से गाइस इसकी वैल्यू भी कम कर लेंगे, जीरो कर लेंगे एंड कुछ इस तरीके से गाइज आपको अपने स्किन से इसको ईजिली इरेज कर लेना है। देख पा रहे हो गाइज कि जैसे जैसे हम स्किन से इरेज कर रहे हैं, स्किन का जो पहले का कलर था वो यहाँ पे अभी रिकवर हो रहा है एंड ये जो बाकी का कलर है वो पूरा का पूरा आपके बैकग्राउंड में एंड आपकी क्लॉथ पे अप्लाई हो जाएगा, जिससे आपका फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगेगा। तो मैं इस स्टेप को जल्दी से कंप्लीट कर ले रहा हूँ ताकि अगला स्टेप मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ, ताकि आप अपनी फ़ोटो को अच्छे तरीके से एडिट कर पाओ, ठीक है। हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हैं कि हमने पूरे स्किन से इसको भी इरेज कर लिया। देख पा रहे हो कि मैंने फेस से भी इरेज कर लिया, हैंड से भी इरेज कर लिया एंड ये इफेक्ट पूरा का पूरा बैकग्राउंड पे मैंने सिर्फ छोड़ दिया है एंड देख पा रहे हो कि क्लॉथ पे भी ये इफेक्ट है। अब आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है, बैक पे क्लिक करना है, देन आपको पेंसिल के आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिलेगा, पोर्ट्रेट पे क्लिक करना है। यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शन शो होंगे, देख पा रहे हो ये स्मूथ टू है, आइज है, आइज टू है, कॉम्बो है। आपको यहाँ से स्मूथ टू को सिलेक्ट करना है। स्मूथ टू सेलेक्ट करने के बाद यहाँ स्किन स्मूथ की अमाउंट लगभग आपको 47 कर लेना है। आई क्लैरिटी को बढ़ा लेना है। अब ये फेस स्पॉटलाइट जो ऊपर में आपको दिखेगा इसे आपको बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना है, एक परसेंट के भी आसपास आपको नहीं बढ़ाना है, इसे पूरा जीरो रहने देना है एंड यहाँ डन पे क्लिक कर लेंगे। अब आपको पेंसिल का आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ जाना है आपको कर्व वाले ऑप्शन के अंदर। अब आपको ये चैनल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। आरजीबी सिलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही आरजीबी मिल जाएगा, ये सिलेक्ट कीजिए।
Then यहाँ से इसकी वैल्यू माइनस साइड रख लीजिए, मतलब थोड़ा सा नीचे कीजिए नीचे से, एंड यहाँ से इसको डन कर लेना है। अब देख पा रहे हो गाइस की फ़ोटो अभी हमारी कुछ इस तरीके की दिख रही है। ये बिफोर की फ़ोटो है एंड ये आफ्टर की। आप देख पा रहे हो गाइस कि हमारा फ़ोटो ओवरऑल एडिट हो गया बहुत अच्छे तरीके से। ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया इसलिए मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूँ कि कैसे गाइस बैकग्राउंड को ब्लर करना है। अगर आपको सीखना है तो आप कमेंट कीजिए, या फिर इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप देख के सीख लीजिए। अब आपको शेयर के आइकॉन पे क्लिक करना है, ये फोटो आपकी गैलरी के अंदर ईजिली सेव हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से गाइज आप अपनी फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं Snapseed ऐप का यूज़ करके। लाइक फेस को स्मूथ कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड को ब्लर भी कर सकते हैं, जो कि हमने आपको पहले ही बता दिया है। तो गाइज मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Love you all, take care, bye bye.